हाय, आज हम लोग V S V S code में पाइथन में एक calculator बनाएँगे। ओके, तो हम लोग वी एस कोड को ओपन कर लेते हैं और एक फ़ाइल बनाते हैं calculator dot P Y के नाम से। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि calculator बनाने के लिए हमें करना क्या है। तो सबसे पहले हमें जो डेटा है वो यूज़र से लेना है, यूज़र से करना है इनपुट। ओके, उसके बाद हमें ये देखना है कि उस पर ऑपरेशन क्या परफॉर्म करना है। डेटा पे डेटा पे ऑपरेशन क्या परफॉर्म करना है, ठीक है। फिर डेटा पे ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद हमें आउटपुट को कर देना है, आउटपुट को कर देना है, कर देना है प्रिंट। और इतना करने के बाद हमारा calculator जो है वो बन जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा काम है वो है इनपुट लेना। तो ये सब हम लोग एक फंक्शन के अंदर बनाएँगे और उस फंक्शन का नाम रखेंगे calculator. उसका नाम कैल्क रख देते हैं। ओके, और calculator के अंदर, calculator फंक्शन के अंदर हम लोग दो वेरिएबल बनाएँगे, num1 and num2 के नाम से। Num1 is equal to input enter first number, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा नंबर आएगा वो स्ट्रिंग में आएगा, तो इसको हम लोग सबसे पहले इंट में टाइपकास्ट कर लेंगे। टाइपकास्टिंग के बारे में हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक, एक और यूज़र से इनपुट लेंगे, ठीक है। तो यहाँ num2, num2 कर देते हैं, यहाँ पे सेकेंड नंबर, ठीक है। और फर्स्ट नंबर के लेने के बाद हमें, हम डायरेक्ट इनपुट नहीं लेंगे, सेकेंड नंबर का इनपुट नहीं लेंगे, हम लोग यहाँ पे जो ऑपरेशन करना है सबसे पहले उसको इनपुट लेंगे। तो उसके लिए हम लोग इंटीजर का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो हमारा स्ट्रिंग ही रहेगा। इंटर योर ऑपरेशन ऐसे करके हम लोग इंटर कर लेते हैं। और हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर ये लिख देते हैं कि हम लोग कौन-कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करने वाले हैं। तो हम लोग प्लस, प्लस परफॉर्म करेंगे और माइनस परफॉर्म करेंगे, सॉरी माइनस परफॉर्म करेंगे, मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करेंगे और डिवीजन, डिवी-, डिवाइड ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। ठीक है, अब हम लोग if else statement का यूज़ करके ये पता करेंगे कि हमारा ऑपरेशन, ऑपरेशन जो यूज़र है वो कौन सा ऑपरेशन करने के लिए बोल रहा है और उस ऑपरेशन में हमें क्या करना है वो if else में हम लोग लिखेंगे। ठीक है, तो इफ़ जो हमारा ऑपरेशन है अगर वो बराबर है प्लस के, ठीक है, तो हमें क्या करना है, हमें करना है प्रिंट, हमें करना है print num one plus num two, num two. लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक स्ट्रिंग को प्रिंट करेंगे, डायरेक्ट नहीं प्रिंट करेंगे। तो लिख देंगे द सम ऑफ, और यहाँ पे हम लोग एफ स्ट्रिंग का यूज़ करेंगे, एफ स्ट्रिंग, और यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस के अंदर नम वन एंड और कर्ली ब्रेसेस के अंदर नम टू, ठीक है, और इससे कर्ली ब्रेसेस के बाहर आके लिख देंगे इज, और ये भी हम लोग क्या करेंगे एफ स्ट्रिंग के अंदर ही लिखेंगे।
तो इसको लिख लेते हैं। The sum of num one and num two is, और इसको कर्ली ब्रेसेस के अंदर ही लिखते हैं। तो ये हमारा प्लस ऑपरेशन का काम हो गया है। तो ऐसे ही हम लोग माइनस और, और जितने भी ऑपरेशन है उसके लिए कर लेते हैं। तो control plus V, enter, backspace, control plus V, enter, एक second, control plus Z, enter, backspace, control plus V. ठीक है, तो यहाँ सिर्फ इफ, इफ के जगह हम लोग यूज़ करेंगे एल्स if का, एल्स if का यूज़ करेंगे, सॉरी एल्स if का नहीं, पाइथन में हमारे पास एलिफ होता है, एल्स if नहीं होता है। ठीक है, अब सही है। अब यहाँ पे प्लस के जगह, प्लस के जगह करेंगे minus, and the sum of नहीं, the subtraction, the subtraction of num one and num two is num one minus num two. ठीक है, अब यहाँ पे तीसरा ऑपरेशन करेंगे मल्टीप्लिकेशन पर, तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का साइन लगा देते हैं और द सम ऑफ यहाँ पे नहीं, यहाँ पे the multiplication, the multiplication of num one and num two is num one multiply of num two. अब यहाँ पे हम लोग यहाँ पे डिवाइड वाला लगा देते हैं और यहाँ पे सम नहीं, द, द डिवीजन यहाँ क्या लिखें, the divide of, the divide of num one and num two is num one divide by num two. ठीक है, और यहाँ पे हम लोग एक एल्स स्टेटमेंट लगा देते हैं, एल्स, सॉरी एल्स, और एल्स में हम लोग, हम लोग के पास कोई भी कंडीशन नहीं होता है और यहाँ पे हम लोग प्रिंट, प्रिंट लगा के लिख देते हैं कि इसके अलावा, अलावा अगर कोई भी ऑपरेशन है तो वो कौन सा ऑपरेशन हो गया, वो इनवैलिड ऑपरेशन है, मतलब हम लोग उसको परफॉर्म नहीं कर रहे हैं।
इनवैलिड ऑपरेशन है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग चाहते हैं तो हम लोग एरर भी थ्रो कर सकते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर सबसे पहले इसको बंद कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक फंक्शन बनाया कैल्क नाम से, और हम लोगों ने यहाँ पे यूज़र से नंबर ले लिया, मतलब नंबर इनपुट कर लिया, और उस पर क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना है उस पर हम लोगों ने if else statement भी लिख दिया। अब अब हम लोग एक लूप लगाएँगे। अब लूप लगाने का रीज़न ये है कि हम लोग बार बार जो है फाइल को रन नहीं करेंगे, हम लोग एक बार फाइल को रन करेंगे और हम लोग कैलकुलेटर को जितना मन चाहे उतना यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे एक लूप लगाएँगे वाइल ट्रू, ठीक है, वाइल ट्रू, और यहाँ पे हम लोग रन कर देंगे किसको, कैल्क को, ठीक है। तो अभी इस इतना को रन करके देखते हैं। तो हम लोग अपना टर्मिनल खोलेंगे, न्यू टर्मिनल। एक सेकेंड, ये कहाँ चला गया मैं, आ, कोई एरर है क्या यहाँ पर? नहीं, कोई एरर तो नहीं है। ओके, तो हम लोग इसको रन करके देखते हैं। कोई तो एरर दिख रहा है यार। एल्स, ओके ओके ओके, मैंने यहाँ, मेरे को यहाँ पे ब्लॉक यूज़ करना है यार, मैंने यहाँ पे करली ब्रेसेस क्यों यूज़ कर रहा है। ओके, अब ठीक है। तो अब मैं लिखता हूँ पाइथन और कैलकुलेटर डॉट पाई। तो हमारा फंक्शन क्या हो गया है, सबसे पहले ये वाइल लूप चला और ये कैल्क फंक्शन को कर दिया रन। कैल्क फंक्शन रन होते ही नम वन, नम वन मतलब जो नंबर वन है वो हमसे मांग रहा है, तो मैं उसको फोर्टी फाइव दे देता हूँ। फिर ऑपरेशन पूछ रहा है तो ऑपरेशन में प्लस का दे देता हूँ, ठीक है। फिर सेकेंड नंबर बोल रहा है फिफ्टी सिक्स दे देते हैं और इंटर करते हैं। तो sum of forty, forty five and fifty six equal to one hundred one आ गया है, ठीक है। तो अब हम लोग को एक प्रॉब्लम तो ये दिख रहा है कि हमारे पास ये कोई भी तरीका नहीं है कि हम लोग इस लूप को बंद कर सके, मतलब स्टॉप कर सके। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग फिर से एक, फिर से एक इनपुट लेंगे यूज़र से और उसमें लिखेंगे कि क्विट, और इनपुट लेने के लिए सबसे पहले इनपुट फंक्शन लगाएंगे, ठीक है। तो quit is equal to इनपुट और इनपुट के अंदर do you want to repeat या do you want to quit ऐसे लिख देते हैं, या ऐसे लिखते हैं कि पैरेंथेसिस के अंदर Q for quit and R for repeat, ठीक है, ये ठीक है। तो क्या होगा कि अगर यूज़र क्यू लिखता है तो हम लोग क्या कर देंगे, इस फंक्शन को क्विट कर देंगे, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग फिर से इफ एल्स स्टेटमेंट यूज़ करेंगे कि इफ क्विट, एक सेकेंड मेरे को क्विट लिखना है यहाँ पे, if quit is equal to is equal to equal to क्या हो, आर, आर के बराबर हो। अगर क्विट हमारे आर के बराबर हो तो हम लोग कैल्क फंक्शन को करेंगे रन, नहीं तो नहीं तो हम लोग एक इलिफ लगाएँगे इसके बाद, क्योंकि हम लोग फिर से चेक करना चाहते हैं, फिर से एक कंडीशन लगाना चाहते हैं और यहाँ पे देखना चाहते हैं कि क्विट क्या है हमारा। क्विट अगर, क्विट अगर हमारे क्यू के बराबर हो, ठीक है, तो हम लोग इस लूप को करना चाहते हैं ब्रेक, ठीक है, इस लूप को करना चाहते हैं ब्रेक। उसके बाद अगर ना ही ये क्यू हो ना ही ये आर हो तो उसके, उसमें हम लोग क्या करना चाहते हैं, तो उसमें हम लोग करना चाहते हैं प्रिंट, और उसमें हम लोग प्रिंट करेंगे इनवैलिड, इनवैलिड इनपुट, कि यूज़र ने जो इनपुट दिया है वो क्या है, इनवैलिड है। और हम लोग इस लूप को यहाँ पे ब्रेक भी कर देंगे।
ठीक है, तो अब हम लोग इसको करते हैं रन, टर्मिनल, न्यू टर्मिनल, और यानी बार बार दूसरा फाइल क्यों खुल जा रहा है। अब लोग यहाँ पे लिखेंगे पाइथन और इस अपना फाइल का नाम लिख के इसको कर देंगे रन। तो सबसे पहले पूछ रहा है कि क्या हम लोग इस फंक्शन को क्विट करना चाहते हैं या रिपीट करना चाहते हैं। तो सबसे पहला प्रॉब्लम तो दिख चुका है अभी, लेकिन हम लोग आर आर दे के पहले रिपीट करते हैं, फिर उसमें थ्री लिख देते हैं, माइनस करना चाहते हैं इस बार, ठीक है, और इसमें फोर लिख देते हैं। तो the subtraction of three and four is minus one, ठीक है। तो अब पूछ रहा है कि क्या, मतलब ये पूछ रहा है कि क्या क्विट करना चाहते हो या रिपीट करना चाहते हो। मैं फिर से आर लिख देता हूँ, ठीक है। तो मैं इस बार फोर लिखूँगा और मल्टीप्लाई करके फाइव लिखूँगा। तो the multiplication of four and five is twenty, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि क्विट करना चाहते हो या रिपीट करना चाहते हो। अगर मैं क्यू लिख देता हूँ और इंटर कर देता हूँ तो क्या हुआ, तो हमारा फाइल बंद हो गया, मतलब हमारा जो प्रोग्राम चल रहा था वो बंद हो गया, ठीक है। हम लोग फिर से रन करते हैं और इस बार ना ही क्यू देंगे ना ही आर देंगे, हम लोग कुछ और लिख देते हैं। अब इसको रन करते हैं तो इनवैलिड इनपुट लिख के फिर से हमारा फाइल बंद हो गया। तो ये सब तो ठीक है। यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि जब हमारा फाइल पहला बार रन करे तो ये लिख के ना आए, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखाऊं तो जब मैं ये लिख के रन कर रहा हूँ तो ये जो फर्स्ट टाइम आ रहा है ये ना आए, क्योंकि फर्स्ट टाइम अगर हम लोग फाइल को रन कर रहे हैं तो इसका मतलब तो ये है कि हम लोग एक ना एक बार करना ही चाहते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक टेम्प टेम्प नाम का वेरिएबल बनाएंगे और उसकी इनिशियल वैल्यू रख देते हैं ज़ीरो, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे if else statement लिख देते हैं। सबसे पहले तो जब ये रन करके बाहर आए तो टेम्प को कर दो, एक सेकेंड, जब ये पहला बार रन हो जाए, मतलब इसको लास्ट में लिखते हैं, जब ये पहला बार रन हो जाए तो टेम्प को कर दो temp plus is equal to one, ऐसा कर देते हैं। मतलब टेम्प में क्या करो, उसको एक से बढ़ा दो। और मैं यहाँ पे if else statement लगाऊंगा कि इफ़ जो हमारा टेम्प है वो बराबर है ज़ीरो के, तभी, मतलब बराबर नहीं है ज़ीरो के। एक सेकेंड मैं इसको ठीक से देखता हूँ एक बार।
और मैं इसको इफ़ के अंदर कर दूँगा। तो अगर हमारा टेम्प ज़ीरो है तो ये रन नहीं होना चाहिए। टेम्प ज़ीरो है तो ये रन नहीं होना चाहिए, मतलब अगर if temp is not equal to zero, ये सही है। तो टेम्प अगर हमारा ज़ीरो नहीं है तब ये रन होगा, और यहाँ पे हमारा क्यूट फंक क्यूट नाम का ये जो इनपुट है वो नहीं चलेगा। फिर दूसरे में क्या होगा, टेम्प की वैल्यू एक हो जाएगा एंड then एंड then हमारा ये इनपुट फंक्शन चलेगा। अब हम लोग क्या करना चाहते हैं, जब हमारा ये वाइल लूप ख़त्म हो जाए तो डायरेक्ट ख़त्म ना हो, सबसे पहले तो एक प्रिंट फंक्शन प्रिंट फंक्शन लगा देते हैं कि thank you for using this calculator calculator okay. और फिर एक नंबर ऑफ टाइम हम लोग प्रिंट कर देते हैं। जैसे ये टेम्प्रोरी वेरिएबल हम लोगों ने बनाया और यहाँ पे हम लोग टेम्प वेरिएबल का यूज़ कर रहे हैं, तो क्यों ना टेम्प वेरिएबल को एक तरीका से और इसका यूज़ कर लें। इसको हम लोग ऐसे कुछ लिख देते हैं, you use this calculator, यहाँ टी होगा C L C U L A T O R calculator. यहाँ पे मैं एफ स्ट्रिंग यूज़ करूँगा, यूज दिस calculator, एक सेकेंड एक सेकेंड, टाइम्स, ठीक है। ये मैं प्रिंट करके अपना पाइथन वाले फाइल को कर दूंगा बंद, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक और प्रिंट लगाऊंगा जो कि थोड़ा सा हाईलाइट में ये इस चीज़ को रखना चाहता हूँ, और इसमें मैं प्रिंट करूँगा ये, और इसको करूँगा control plus copy line line down को मैंने रखा था शायद कंट्रोल प्लस नीचे, ओके। तो मैं कंट्रोल प्लस बी करूँगा सबसे पहले एंड इसको कॉपी लाइन डाउन ऐसे करूँगा, ठीक है, ये सही है। तो मैंने इतना कर दिया। अब मैं देखता हूँ इसको रन करके कि मैं जो चाह रहा हूँ वो आखिर हुआ भी है, है या नहीं। तो मैं सबसे पहले रन करा करूँगा अपने फाइल को। ये कर दिया run. Invalid input, you use this calculator 0 times and thank you for using this calculator. एक सेकेंड, ये क्या हुआ? ये तो पहले ही बंद हो गया। अरे एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये भी तो दिक्कत ही है। देखो प्रॉब्लम यहाँ पे हो पे हो क्या रहा है, यहाँ पे क्यूट बेसिकली चला नहीं, ठीक है। जब क्यूट चला ही नहीं तो हमारा ये फंक्शन ही नहीं चला, क्यूट नाम का कोई वेरिएबल ही नहीं है अब यहाँ पे, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए? हम्म, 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 हम्म। इसको कुछ ऐसा करते हैं, देखो जब ये टेम्प, टेम्प ज़ीरो है तब तो हमारा क्यूट ना चले, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि टेम्प जब वो ज़ीरो है तो हमारा, और एक सेकेंड, एल्स में कंडीशन नहीं होता है यार, तो हम लोग चाहते हैं कि हमारा कैल फंक्शन यहाँ पे कॉल हो जाए। अब हम लोग रन करके देखते हैं, ठीक है। अरे कहाँ चले गए, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, तुम्हारा फंक्शन तो कॉल हो चुका है, ठीक है। तो हम लोग नंबर दे देते हैं 4, यहाँ पे प्लस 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 साइन देना है यार मेरे को, plus four, the sum of four and four is eight, invalid input, you use this calculator 0 time, thank, ओ एक सेकेंड। अब देखो प्रॉब्लम कहाँ पे आ रहा है, क्योंकि ये सब रन मेरा कर जा रहा है। यहाँ पे एक और if else statement है, इफ अब हमारा टेम्प अगर ज़ीरो नहीं है, एक सेकेंड, ये क्यों लिखूं मैं, मैं सीधा इसको उठा के यहाँ ना कर दूं, थोड़ा सा इंडेंटेशन प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे यार।
टैब दे रहा है यार मैं मैं टैब दे रहा हूँ। हम्म ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके, यहाँ पे इसको ठीक है, अब ठीक है, हम्म अब ठीक है। फिर से रन करते हैं हम लोग। तो first number enter four enter कर दिया, प्लस फाइव इंटर कर दिया, तो नाइन आ गया। तो sum of four and five is nine. अब ये हमसे पूछ रहा है कि क्यू से क्विट करना चाहते हो या रिपीट करना चाहते हो, मैं क्यू लिख देता हूँ, तो हमारा क्विट हो गया। And use this calculator one times, और सच में मैंने एक ही बार यूज़ करा है इस calculator को। And thank you for using this calculator. And हमारा पाइथन का प्रोग्राम हो गया ख़त्म। एक बार और रन करके देखते हैं। तो इंटर फर्स्ट नंबर, चलो फिफ्टी सिक्स देते हैं, मल्टीप्लिकेशन, और कोई बड़ा सा नंबर मल्टीप्लाई करके देखते हैं इसे, और हम लोग आर लिख के फिर से रिपीट करते हैं, एंड फिर कोई बड़ा नंबर को डिवाइड करते हैं, कोई एक सेकेंड इंटर तो कर दो, एक सेकेंड नंबरों को यूज़ करो यार, ठीक है, इंटर कर दिया। अब मैं यहाँ पे कर दूंगा क्विट। तो मैंने इस calculator को दो टाइम यूज़ करा and thank you for using this calculator. अब देखो मैं इसको थोड़ा सा और सही कैसे कर सकता हूँ, मतलब ये अब बन तो गया है बहुत बेहतर, लेकिन इसमें अब अभी भी कुछ कुछ प्रॉब्लम है। तो पहला प्रॉब्लम क्या है? पहला प्रॉब्लम तो ये है, मैं आपको बताता नहीं करके ही दिखा देता हूँ, ठीक है ठीक है। देखो इंटर फर्स्ट नंबर ये बोल रहा है, अगर मैं नंबर ना देकर कुछ और लिख देता हूँ, अब इंटर कर देता हूँ, तो यहाँ पे आ गया हमारे लिए एक एरर, ठीक है। तो अब भाई यूज़र है, यूज़र तो कुछ भी दे सकता है, तो हमें इसका भी ख्याल रखना पड़ेगा। तो इस ये इस चीज़ को हम लोग कैसे, इस चीज़ को हम लोग एरर हैंडलिंग की मदद से कर सकते हैं, इसको सही कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम लोग उतना एडवांस नहीं जाते हैं। हमारा जो calculator बना है वो एकदम एक नंबर, बहुत मस्त और बहुत मस्त बना है, ठीक है। तो ये एक, एक तरीका है, ये एक तरीका है जो पाइथन में कैसे हम लोग calculator बना सकते हैं। बाकी बहुत सारे तरीके हैं जिससे पाइथन में हम लोग calculator बना सकते हैं। और सबसे सही तरीका, सबसे आसान और सबसे बेहतर तरीका तो ये है पाइथन में कैलकुलेटर यूज़ करने का, सीधा पाइथन लिखो, यहाँ पे खुल जाएगा एक रेपेल। रेपेल मतलब रीड इवोल्यूट प्रिंट लूप, इसका रेपेल का फुल फॉर्म होता है। और यहाँ पे जो भी करना है यार, मतलब पाइथन का कोई भी कोड जो भी करना है वो कर सकते हो। जैसे forty five plus seventy nine में करना चाहता हूँ तो मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये बेसिकली मैं बताना चाहता हूँ कि पाइथन लिख के पाइथन का रेपल खुल जाता है और इसमें हम लोग पाइथन का code line by line execute कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था आज के वीडियो में। Thank you.